सब्सक्राइब कीजिए धे आईएस चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार धे टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ कुर्बान अली और आप देख रहे हैं हमारा सापता है कारिकरम राष्टिय मुद्दे जिसम कश्मीर में मानवधिकारों की और महा अलागू सारजनिक सुरक्षा अधिनियम 1978 कानून की पीसे एक निवारक निरोध यानी प्रिवेंटिव डिटेंशन कानून है इसके तहत किसी भी व्यक्ति को ऐसे किसी काम को करने से रोकने के लिए दो सालों तक के लिए हिरासत में ल अधरबंदी के लिए किया जाता है इस अधिनियम की प्रकृति दन्रात्मक निरोध यानी प्यूनिटिव डिटेंशन की नहीं है ये अधिनियम सिर्फ संभागी आयुक्त या डी सी या जिला मजिस्ट्रेट त्वारा पारित प्रशासनिक आदेश से लागू किया जाता है राश्टिय मुद्दे में आज बात इसी विशे पर इस चर्चा में मेरे साथ जोड़ रहे हैं कश्मीर मामलों के जानकार एर मार्शल कपिल काक और वरिश पत्रकार शेख मंजूर एहमद स्वागत है आप दोनों का इससे पहले कि हम इसे विशे पर बाच्ची चुरू करें आईए देख लेते हैं इस बारे में एक रिपोर्ट हाल ही में जम्मू कश्मीर के पूर्म मुख्यमंद्रियों उमर अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती के खिलाफ जन्द सुरक्षा कानून यानि पियसे के तहट मामला दर्ज किया गया पिछले साल अगस्त में जम्मू कश्मीर का विशेश दर्जा खतम किये जाने के बाद ये दोनों नेता नजर बंद है इसके साथ ही दो अन्य नेताओं पर भी पियसे लगाया गया जिसमें नेशनल कॉन्फरेंस के वरिष्ट नेता अली मुहम्मद सागर और पीडीपी के नेता सर्ताज मदनी भी शामिल है ये सभी नेता पिछले पाँच अगस्त के बाद से एहतियातन हिरासत में रखे गए थे अब इन पर जन्द सुरक्षा अधिनियम लगा दिया गया है जम्मू कश्मीर में इस अधिनियम के शुरुआत 1978 में लकडी तसकरी को रोकने के दोरान की गई थी आपको बता दे इस अधिनियम के शुरुआत फारुक अब्दुल्ला के पिता शेख अब्दुल्ला ने की थी और अब ये उम्रसीमा बढ़ा कर 18 साल कर दी गई है हालिया सालों में भी इस अधिनियम का कई दफे प्रयोग किया गया है साल 2016 में हिजबल मुजाहिदीन के आतंकी बुरुहान बानी की गरफतारी को लेकर हुए विरोध प्रदर्शनों के दौरान पियसे का प्रयोग कर तकरीबन 550 लोगों को हिरासत में लिया गया था पियसे उस व्यक्ति पर भी लगाया जाता है जो पहले से पुलिस हिरासत में है या जिसे आदालत से जमानत मिल चुकी है यहां तक की इस अधिनियम का प्रयोग उस व्यक्ति पर भी किया जा सकता है जिसे अदालत ने बरी कर दिया है अधिनियम के प्रावधानों के अनुसार पियसे का प्रयोग कर राजिके किसी भी व्यक्ति को बिना किसी आरोप या जाच के नजर बंद किया जा सकता है या उसे हिरासत में लिया जा सकता है यह नजरबंदी दो साल तक ही हो सकती है कश्मीर में 370 के कुछ प्रावधानों को हटाए जाने के बाद इंटरनेट सेवाय बंद कर दी गई थी मोबाइल नेटवर्कों को जाम कर दिया गया था लोगों को हिरासत में लिया गया विपक्षी पार्टी के कई नेताओं को हिरासत में रखा गया प्रेस पर पाबंदिया लगाई गई लोगों को विरोध प्रदर्शनों से रोका गया और इसके अलावा शक की बिनह पर कई लोगों को हिरासत में भी लिया गया केंद्र की तरफ से सुरक्षा बलो की कई टुकडिया भी कश्मीर भेजी गई इस अधिनियम की शुरुवात राज सरकार द्वारा लकडी की तसकरी और उगरवात से निपटने के लिए की गई थी लेकिन बर्तमान में इसका इस्तमाल व्यापक तोर पर मानवादिकार कारिकरताओं, पत्रकारों और राजनीतिक विरोधियों के खिलाफ किया जा रहा है समस्या के समाधान के लिए निर्मित इस अधिनियम का दुरुपयों होने के कारण ये अब खुद एक समस्या बन चुका है इसलिए ये जरूरी है कि इस अधिनियम में जल्द से जल्द संशोधन कर इसे पुनह आतंकवाद और उगरवाद के विरुद एक समाधान के रूप में प्रियोक करने है तो स्थापित किया जाए मैं इस चर्चा की शुरुआत कप्ल काक सावाब से करना चाहूंगा हम पीएसे की बात करें ये जो प्यूनिटिव डिटेंशन के लिए कानून जो 1978 में बनाया गया था पीएसे लेकिन उससे पहले चुके आप कश्मीर से भी जुड़े हुए हैं वहां लगातार आप जाते रहे हैं कही प्रत्रिदी मंडल लेकर के आप महां गया हैं इस वद कश्मीर में मानव अधिकारों की क्या इस्तिती है गंबीर क्योंकि अगर आप मानव अधिकार जो आपके अधिकार हैं आपके हकुक हैं तो उनको रिकनाइस नहीं करते हैं और जो भी राजनीतिक यहां टेबल पर लाते हैं लागू करते हैं वो उन अधिकारों के खिलाफ है वो मानव अधिकार comprehensive है व्यापक अधिकार है पहले तो राजनीतिक अधिकार है मैं हिंदोस्तान का नागरिक हूँ तो मुझे भी सेवन अबरेट हूँ मुझे भी राजनीतिक हकोक मिलने चाहिए मुझे कोई options देनी चाहिए तो विरोधियों को एक international मानना भी एक denial of freedoms है तो मगर मैं आपका जो प्रश्न है पिजाज़त हो एक दो मिनिट लूँ और इसको expand करूँ academic you know global academic debate अगर आप कश्मीर की वादी में रखें तो हम आगे बढ़ने में थोड़ी मुश्किल आते होंगी पहले जो civilized society होती है सारी पिश्वव में उनका contract होता है social contract नागरिक का और सरकार का नागरिक की जो भूमिका है कि अच्छे नागरिक बनिये आप किसी हिंसा में शामिल ना हो देश विरोधियों के साथ ना मिलें ये इन के लिए बताया जाता है जहां तक सरकार की बुमिका है वो है कि कोई कोई नागरिक जो है उसको किसी तरह की नजरबंदी में लाना नहीं चाहिए और बिना किसी वज़ा के तो अगर आप लाते हैं तो ये एक सोशल कांट्रैक ब्रेक होता है दूसरा मुद्ध ये है कि जैसे आपने खुरी जिक्र किया वो ये है कि ये प्रिवेंटिव डिटेंशन है ये निवर एक नजरबंदी है और इसको इसके सजा की नजरबंदी नहीं है तो इस पे अलग- इंपल्सिस आते हैं एक तो प्रिवेंटिव हैं आप उस आदमी को प्रोटेक्ट करते हैं आप समाज को प्रोटेक्ट करते हैं कहीं कानून विवस्ता खराब नहों राश्ट्र सुरक्षा पर कुछ असर नहों और उसके लिए भूमे का सरकार पर भी बढ़ती है क्या आप इसको एक तरह की कथोर तरीके से देखते हैं क्योंकि इसमें एक तरीके की जिसे कहते हैं बैलेंस होनी चाहिए संतुलन होना चाहिए नागरिक के राइट जो है और सरकार की जो रिस्पांसिबिलिटी बनती है दूसरा वो यह है कि अगर आप तारीक देखें तो सारे विश अभी हमारा देश सोतंत्र हुआ भी नहीं था उसके बाद गर्मेंट आव इंडिया एक्ट 1935 में सारे हिंदुस्तान में लगा था क्यों लगा था कारण तो वैने अभी बताये हैं तीसरा जो हुआ है कि जो कश्मीर की बात करते हैं उनीस सो उन्तालीस का जो कॉंस्टिचूशन महराजा हरी सिंग के टाइम पे था उस पे प्रिवेंटिव डिटेंशन के प्रिवेशन्स थे और उस पे काफी लोगों के जो भी उनके खिलाफ कारवाई कर दे उनको अंदर किया था उसके बाद सेन्तालीस में जब 370 आर्टि काउन है कि प्रिवेंटिव डिटेंशन के लौज जो है हिंदुस्तान के कश्मीर पे नहीं होंगे कश्मीर अपना काउन बनाएगा तो जैसे आपने खुदी कहा है कि पहली बार तो 1964 पे प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट लागो हुआ कश्मीर में 14 साल के बाद जब अंदर रखने के लिए क्योंकि शेख साब जब भापिस आए अपनी अरेस्ट के बाद और बुक्य मंतरी बने तो उनके साब ने सबसे बड़ी चनौती राजनी तिक नहीं थी टिबर समगलिंग की थी वो किसी की मानते नहीं थे और बना पूरा फैला हुआ था आप जाने म सुच्वेशन अभी भी खराब है इसी बात नहीं है कि कुछ तबदीली नहीं आई है अभी भी रेस्ट्रिक्शन्स है कम्निकेशन की जो फैसल्टीज है अभी टू जी ही उन्होंने रेस्टोर किया और कभी कभी वो भी बंद करते हैं ऐस अंड वें डे रुकरेट दूसरी एक तस जबरदस बरबारी हुई जिससे और्चर्ड तबाह हुए है लोगों को यह हो शट डाउन की वज़े से लोगों को एकनामिक लॉस बहुत हुए है तो जी टूगों अफ ट्वेंटी थाउसन करोर ज एक भी पैसा भी तक हकुमत ने नहीं दिया है अब यह आपने कहा यह पुब्लिक सेफटी एक जैसे ऐर मार्शल साब ने कहा यह इसको बनाया था टिमबर समगलर के लिए लेकिन इसके बाद एट लिस्ट कुछ रिपोर्टर्स कहता है एक टो टैन थाउजन पीपल वेर डिट एरेश्ट अंडर दिस एक आर्ट से दसजा यह एमनिस्टी इं वो इस्तेमाल कर रहे थे इन लोगों के लिए जो वो समझते थे यह सपरेटिस थे या मिलिटेंट मिलिटेंसी में इनवाल्वड है अब पहली बार यह हुआ जो मेंस्ट्रिम पॉलिटिशन्स है उनके खिलाफ यह इस्तेमाल किया गया उन्हों ने कोई ऐसा कोई काम नहीं किया है हालां कि यह रूडिंग पार्टी है चाहे वो नेशनल कांफरेंस के साथ भी पार्टनर रहे हैं पीडीपी के साथ भी पार्टनर रहे हैं दो दिन इस से पहले फारुग अब्दॉल्ला और उमर अब्दॉला प्राइम मिनिस्टर से मिले वजीर यदाखला का बयान फारुग अब लोग सबाई यह है, फारुग अब लाई इस फ्री टो गो एनिवार इन दी कंडरी, किसी ने उसको रोका नही है, ही इस नोट अंडर डिटेंशन, तीन महिने ऐसे रखा, तीन महिने के बाद उनको आया, लेटस पुटिम अंडर पिये से, और आप छे महिने के बाद यही लाउ उन्होंने अपलाई किया है, महबुबा मुश्टी और फारुग अब लिए भी, सिच्वेशन जब तक इनको सिच्वेशन को ऐसी ही छोड़ दिया, अभी तक उसको किसी भी जगा, अभी को किसी ने मुझे बेजा है, लांगेस्ट जो है, इंटरनेट शाट जाओन जो वर्ल्ड में रहा है, वो कश्मियर में रहा है, इससे मसाइल तो हल नहीं होंगे, जो इनके मेंस्ट्रीम पालिटिशन या पार्टीज थी, वो गवर्मेंट आफ यानि की इंडियन नेशनलिजम को प्रमोट कर रहते हैं वहां पर, एर बार्शल साब शायर मुझे इस पर यानि के अंडॉर्स करेंगे, जब कांग्रेस बन गई इस सिक्स्टी फॉर में, तो कांग्रेसी लीडरों के खिलाफ लोगों ने वहां पर प्लिटिकल पार्टीज ने बाइकार्ट की, बोहिम शुरू की, उन्होंने अवरकम किया, उन्होंने बड़े फेस किया उस वक्त, उसके बाइब नेशनल कांफरंस के खिलाब ही ये चला या महबुबा मुश्टी के खिलाब ही कि ये प्रो नेशनलिस्ट, यानि मेंस्ट्रिम पालिटिशन ये हैं, अब इन्ही के खिलाफ आप कर रहे हैं, इसकी कोई जवाजियत ही नहीं, ठीक है, कपिल काक साब, राजनिती में हम जाए बेना कि किस पार्टी ने क्या किया हम अगर सिर्फ बात करें मानवधिकारों की और उससे जुड़े कानूनों की, और क्या उसका दुरुपियोग हो रहा है, या उसका बहतर प्रियोग हो रहा है, ये हमारी चर्चा का मुद्दा है, तो मैं आप से ये जानना और समझना चाहूंगा, कि धारा तीन सो सत्तर तो पिछले साल, अगस सितंबर में खत्म हुई, लेकिन उसके पहले भी, जो वहा अफस्पा को लेकर के काफी रिसिस्टन्स रहा, बहुत दिनों तक लोगों ने विरोज जताया, और भी कई ऐसे कानून थे, इनके तहत सेनेबलों को, या अर्द सेनेबलों को अधिकार में ले हुए थे, उसकी भी काफी शिकायतیں होती थी, उसकी क्या सूरत इहाल है, है कि मौत का एक दिन मौयन है, रात पर नीन को नहीं आती, यह मेरा हाल है, मैं कश्मीरी हूँ, मन्जूर साब की तरह, तो पहले, मैं आपका जवाब दूँगा, तो तीन मुद्धे हैं, वो इनके साथ में जुड़े हुए हैं, पहली बात है, पब्लिक सेफटी एक्ट जो 78 के बाद इवाल्व हुआ है, वो बहुत ही ड्रकोनियन कानून है, हिंदुस्तान में यह कानून नहीं है, शायद हिंदुस्तान के, सिर्फ जमौ कश्मीर में, और जब रियॉगनाइजेशन बिल पास हुई, जो सबसे कठोर कानून आम नागरिक के खिलाफ हैं, वो एक्स् सो में कर दिया है, मार पार्लिमेंट में जब अमित शाह ने रिजलूशन बिल पास की, पेश की, उस पे ये था कि पी एसे लाग होना चाहिए, नैशनल सेक्यरिटी एक्ट भी एक्स्टेंड किया गया, जमौ कश्मीर की बिनियन टेरिटिर्टिर्टिर्टिर्टिर्टिर् इसरा जो है कि जो भी कानून जमौ कश्मीर के थे, जो कुछ अच्छे-च्छे कानून थे, उनको तो खेर, उनको एक्स्टेंड किया गया, मगर जो इनको लगा कि ये कानून कभी हमें मुश्किल पहला पैदा कर सकते हैं, उनको रिपील कर दिया, बतलब ये जैसे उनका ही उनके ही लफस हैं, चुन-चुन के उन्होंने, यहां मेरा एक सवाल ये है कि जब NSA भी लागो हो सकता है कश्मीर में, तो फिर PSA की क्या जरूमत रही है, यही तो मैं कह रहा हूँ क्यूंकि NSA जो है, बाद में आया है, PSA उससे पहले, NSA तो 80 में आया, मगर NSA में प्रोविजि कमिशनर या डेपटी कमिशनर एक आर्डर ला सकता है कि परसन एक्स को आप अंदर डालिए, आपके पास दो साल है, आप उस पे पहले तो आपको जाना है एडवाईजरी बोर्ड पे पास, मतलब एडवाईजरी बोर्ड जो हैं उस पे एक सिटिंग या रिटायर जज होना चाहिए, आज तक मैंने कोई अडवाईजरी बोर्ड नहीं देखा है कश्मीर में जो कि इसके सरकार के खिलाफ किया है, तो मतलब जो जो आपके मतलब इंस्टिचूशन है, वो कमजोर हुए है, तीसरी बात जो है, हिबिस कॉर्पस की बात हुई है, पुलवामा कब हुआ? एक सालवा, नहीं, मतलब फेबरिडी में हुआ, फेबरिडी से आउगस्ट लास्टियर तक, असी प्रतिशत जो उनतालीस डिटेंशन थी, उनको कानून ले रद कर दिया, तो मतलब जो आपकी डिटेंशन की बेसिस थी, वो गलक थी, इलीगल थी, तो जो इसका जवाब त से कोई सहमती नहीं है, ना तो उनकी मानते हैं, अड्वाइजरी बोर्ड के कर भी नहीं कर रहे हैं अपना काम, एड्मिनिस्ट्रेटिव एक्शन पर आप किसे को अंदर डाल रहे हैं, ये रिवॉल्विंग डोर है, मैंने खुद देखा हुआ है कि कश्वीर में, आप पिस डिटेंशन थी, वो सब रद हो गई, थाबित नहीं हो पाई कि गरफ्तारियां सही थी, बाकी और लोग जो पिछले वर्षों में इस कानून के तहट गरफ्तार किये गए हैं, उसका आकड़ा क्या है, और अदालतों से किस हद तक रिलीव मिल पाता है, देखे पहले, जैसे आपने पहले का, Armed Forces Security Safety Act भी था वहां पर, जब कांगरस की, अभी भी है, जब कांगरस की गवर्मेंट थी, तो यह बात चल रही थी, शायद सिरीनगर कश्मिर के दो डिस्ट्रिक्स में और जोमों के दो डिस्ट्रिक्स में उसको हटाया जाएगा, लेकिन बाद में जब चे ही है, जब आप इसको डाउन ग्रेड कर रहे हैं, स्टैटस जो में एंड कश्मिर को एक यूनियन टेडिटरी बना रहे हैं, कांस्ट्यूशन जो उसका होता है, खतम हो रहा है, शायद रिम्बीर पैनल कोड जो है, इसके बारे में जो वहां का जो कर्म यह उसमें भी, उसक इस चीज के बारे में यह क्यों रिटेन किया गया है, एक तो यह बात है, दूसरी बात, फारुख साब के जमाने में, आइ तिंग इन एटीज, लेट एटीज में, जब मफ बन गया था, मुस्लिम यूनिटिड फरेंट, उसके कुछ लीडरों के अंडर इस एक्ट किया था, लेकिन बायद में बेसिकली इसका ज्यादा यूज हुआ है, जब मिल्टेंसी सिटार्ट हुई हुई वहां पर, और वो भी उनको भी इस तरीके से शोड़ा जाता था, बहुत लूग हो, फिगर्स यह है कि दो नाइटीन नाइटी से तेल टू थाजन, कुछ कहते हैं, आठ आप अभी भी, वहां के लोगों के साथ, वो सुतेलाना सुलू कर रहे हैं, अगर एक ही लाव होना चाहे, उट शुड भी यूनिफॉर्म लाव फ़र, पीपल अफ ऑल यह निकी स्टेट्स, या यूनियन ट्रेटरी, वहां पर दूसरी जगह यह नहीं किया, इसका यह, वह खत्म हो गए, पीपल नॉर्मल सी हाई है, यह अगर इन चीज़ों के एक तरफ कहते हैं, दूसरे तरफ सारे जो ड्रकुनियन जाज हैं, इन पर वहां पर इसका इंप्लिमेंट कर रहे हैं, यह समझ में इनकी बात नहीं आई है, कपिल काक्सा हमने जिक्र किया, कि जो कश्म से हमें एक चीज़ देखनी है, वो यह है कि एक और पहलू से इस मुद्ध को देख लें, मजजूर साब ने तो बहुत ही उच्छत तरीके से इसकी बात की है, वो है कि 78 का कानून जो टिम्बर स्मगलर्स के खिलाफ था, वो बहुत काम आया सरकार को, केंदर सरकार और राज लोगों को मालूम नहीं है, मैं उस वक्त सेवा नेवरत नहीं था, सर्विंग आफसर था, कितनी बार में हेलिकॉप्टर्स में सरे डगर क्या, कानून की स्थिती ऐसी थी कि मतलब कश्मीर, मतलब हिंदुस्तान का के साथ हाई नी, तो आपको ऐसे कठोर कानून लाने की में आया, यह जो PSA था यह भी काम में आया है, मगर दिल्चप बात जो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, वो एक दौर था, वो दौर खतम हो गया है, मैं याद दिलाना चाहता हूँ, आप क्या चाहते है कि क्या वहां आतंकवाद खतम हो गया, अब जरुत नहीं है, के वेब साइट पे जाएए, आज 500 से भी कम, अब देखिये न, तू क्या है, मतलब अगर अगर एक अगर एक शांती का माहूल आ गया है, जो जिम्मवाराना सरकार और राजनीतिक पार्टीज हैं, वो मॉनिटर करती हैं कि हादत बदल गया है, कश्मीरी हमारे साथ हैं, कश्मीरीओं की कुछ, हम डिमांड्स हैं, राजनीतिक तरीके से हम डिमांड्स को मीट कर सकते हैं, आपको याद दिलाना चाहता हूं, 2003 का अंकरा मैंने दिया, 2007 तक तक तो ये 4,500 से 1,500 पहुंच किया था, क्यों? क्योंकि 2003 से 2007 तक वाजपाई साथ का जो पाकिस्तान के की गिलानी साथ से बात हुई, उनके साथ इंडारिकली हुई, मगर यासीन मलक से हुई, मिरवाइस अमर फारूक से हुई, शिया लीदर संसारी साथ के साथ तो मैं देखता हूं, वह माहुल नहीं है, अब आपको क्या है, आपके पास तो कोई विकल्प है ही नहीं, बाकी होनी चाहिए, या तो ऐसे कठोर कानून लाने हैं, यह पहली बात है, दूसरी बात कुर्बान साहब है, हमने एक कानून जो है, उसकी हमने जिकर की ही नहीं, वह है अन्दाफल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट, वह आप आजे से, यह एंटी टेरर लौ था, जैसे आज कल एक इंपल्स है, अगर आप हमको सपोर्ट नहीं करते हैं, तो फिर आप एंटी नैशनल हैं, अब शाहीन बाग ने हमें क्या दिखाया है, हिंदुस्तान को एक रास्ता दिखाया है, शाहीन बाग, पहली बार मैं 20 साल से कश्मीर को देख रहा हूँ, सुरक्ष तो मतलब दिखा रहे हैं कि रास्ता ये नहीं है, मैं CAA की बात कर रहा हूँ, NPR की कर रहा हूँ, NRC की बात कर रहा हूँ, मतलब अगर वो मुदा है, यहां पर कश्मीर का मुदा भी आएगा, मुश्किल ये है कि क्योंकि आपको UAPA में या PSA में कोई राइट टू रेप्र का दीजिए के आपने मुझे क्यों अंदर कर दिया, कुछ इतने लोग हैं जिनको ये कहा भी नहीं गया है, जस्तिस मागरे हैं, जस्तिस हाई कोट जमो कश्मीर के, उन्होंने एक जज्ज्मेंट दी, के एक नागरिक थे कश्मीर के, उनको ये नहीं कहा गया कि हमने आपको को अंदर क्यों रखा, ये ये बुनियादी कानून है, मतलब लॉलेसनेस है, इसलिए पियसे को कहते हैं लॉलेस लॉव, रॉल्विंग डॉर, लॉलेस लॉव और ड्रेकोनियन, जब तक आप इसको ठीक नहीं करते हैं, आप सपाक को आप रिवाइज नहीं कर सकते, राजन नहीं है, हाइफनेट हो रहा है पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान की आज सारे विश्व में एक जो रेपिटेशन है, ये इंटॉलरेंट स्टेट है और रिलिजिस स्टेट है, वो रेपिटेशन अब भारत की मिल रही है, कि ये भी इंटॉलरेंट है, ये भी दार्मिक रास् तो अगर आप ये देखेंगे कि इन इंटरनेशनल काविनेंट और कॉंस्टिचूशन और पॉलिटिकल राइट उसके हम दिरोदी हैं जो जिस पर हम देश्टाक शक्त किये हैं तो मतलब अगर आपकी रेपिटेशन सारे विश्व में ऐसी हो रहे हैं मैं देखता हूं कि भार इसे किस तरह से ले रही है यानि एक दो केसे हो सकते हैं जैसे अभी एक केस का एक जज़्जमेंट का जिकरी किया लेकिन कश्मीर का हाई कोट और दिली में सुप्रीम कोट उनका क्या स्टेंड पहले में एक बात बताना चाहता हूं यह जो कौन जो उन पर लगाया गया इस पर पुलिटिकल एक्ट्विटी चल रही है किसी और पुलिटिकल पार्टी में स्ट्रीम की मैं मैं नहीं सपरेटिस की बात कर रहा हूं चाहे नैशनल कांफरेंस हो पीडी पी हो थोड़ी बहुत कांगरेस कर रहा है जो मूम है या तारी गायमी की पर सी पी आए उनको नही आफ इंडिया के लिए इन पर ये सिलाइप करो आप कहेंगे जैसे आयर बारशल साब ने खुद कहा कहीं हिबसकार जो पेटिशन्स है सिप्रिम कोट में भी दाखिल हुए एक मुबीन शाह साथ थे कामर्स जो चैमर आफ कामर्स के थे उस वक्त सिप्रिम कोट ने ये कहा उनक पास ताइम ही नहीं है कि ये सुनने के लिए हालां कि इसकी इमिजेट हेरिंग होनी चाहिए बहुत सारे कैसे जिनकी हेरिंग ही नहीं हो रही है अगर हो भी रही है तो इसके लिए डेट लिया जाता है कुछ और राकॉमेंट्स मांगे जाते हैं जिस से डिनाय लाव बजा आपने डिपलोमेटिस को वहां लिया आपने ये सेकंड बैस था इसे पहले यूर्पेन यूनियून का अनाफिशल गया है अगर सारा नारमल है फिर प्राब्लिम क्या है इन पॉलिटिकल लीडर्स के आप ये दो तीन सव ही रहे है सारे कुछ और जिसको भी छोड़ते ह उसे अंडर्टेकिंग लिया जाती है कि भाई वो कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी ना करे इसका मतलब क्या है आप इसको वान मैन वान पार्टी सिस्टम को वहां पर इंटर्डूस कर रहा है उस सलसले में उन्होंने शायद कुछ जो है डिस्क्रेंटल पीडिपी के कुछ रहनमा है उनको भी जमा किया और जो दूसरे चोटी चोटी पार्टियों के थे गुलाम हसन मीर साथ थे एक शायद इमरान या दूसरी पार्टी के हैं उनको शायद मिलानी की कुशिश करे हैं ताकि वे बनाएंगे गुरूप जैसा बनाएंगे इस एलेक्शन में पार्ट देने के लिए चूंकि जब बड़ी लीडर्शिप दोनों पॉलिटिकल पार्टी की बंद है अभी वो डिसाइड नहीं कर सके कि क्या जो कहते हैं कि एपरिल या में के फिस्ट वीक में फिस्ट में हो जाएंगे एलेक्शन क्या वो पार्टिसिपेट करेंगे या नहीं ताक और आप यूके मानवधिकारों को लेकर के और जो कश्मीर के खानून थे दाहरा तुन सेस्टर इन सब को आपने पेटिशन के जरीए सुप्रिम कोर्ट में भी चुनोती दी है क्या अमीद आपको नजर आती है यह देखे मैं तो हमेशा बिलकुल अंधेरे में थोड़ी रो बिलकुल पैसमिस कभी नहीं रहा है और हमेशा आप कश्मीर जाएए मैं पांच बार हुआ हूँ कश्मीर आउगस्ट के बाद इस वक्त भी कश्मीरी के चेहरे पर मुस्कान है मैं जानता हूँ उसके दिल में क्या हो रहा है मैं जानता हूँ रोजमरा की जिन्दगी में कि होना इस बात का है कि आप कानून जो लागू करते हैं PSA वो किसके खिलाफ करते हैं भारुक अब्दॉल्ला, अमर अब्दॉला, महबूबा मुफ्ती, इनके खिलाफ, अली मुहमद सागर, और इनको आप जोड़ देते हैं मसरत आलम के साथ, और जो अलगावादी हैं, जो ह मिंसा में स्वेर करते हैं कि हम इंसा करेंगे, दोनों को मिला लिए, और जो आपके लीडरान हैं, 18 जून 2018 तक, 18 जून 2018 तक, जब गवनर जूरूल इंपोस हुआ, और डिसमिस की महबूबा की गवर्मेंट, महबूबा के पास 28 सीट्स थी, कॉंग्रेस के पास 12 सीट्स थी, National Conference के साथ 15 सीट्स थी, इंडिपेंडेंट्स साथ थे, जो सब आर्टिकल 370 पे, अब इनको आप जोडेंगे, तो इनको मजॉरिटी है, मजॉरिटी इन दे इसेम्बली जब चुनाओ, Central Election Commission ने किये हैं, और इसके, इसके contrast में आप क्या देखते हैं, परसों ही कुछ दिन पह करे एहम नेता, उन्होंने कहा कि हम पर ये 200 लोग हैं, बड़ा तंग करते हैं, वाके सारा कश्मीर मेरे साथ है, मुझे support करती है, मानते हैं, हम उनको नानी करना चाहते हैं, मगर हम देखना चाहते हैं, जमीन पर ये कैसा चाहते हैं, आप इन लीडर्स को release कीजिए, आपने elections किया नहीं है, Central Rule है कश्मीर में इतने सालों से, जैसे इनोंने कहा है कि अब आप political re-engineering कर रहे हैं, विकाओ जो लीडर्स हैं, उनको कहते हैं, या आप टिहार में रहेंगे, कोड बलवाल जमू में रहेंगे, या सिरनगर में रहेंगे, अगर ये मालूम नहीं तो हम आपक कि कश्मीर की जो चनौतिया हैं, उनको आपने manifold increase करा है, 100 गुना increase किया है, कि वापस 18 जून को जाने के लिए आपको बहुत ही, बहुत ही काम करने पड़ेंगे, मगर इस माहौल में भी में कहता हूं, कि आप कोई creative, imaginative रास्ते डूंड ये, outreach कीजिए, ज्यादा तर हमारे य unemployment में कश्मीर में हैं, युआओं में हैं, वो बिलकुल hopeless हैं, कोई, they have death of expectation, कुछ नहीं मिलेगा, जब एक हमारे एक इतने चनौति पूरवक, sensitive राज्य में, ये माहौल है, तो आपको अगर आगे नहीं बढ़ेंगे, तो बर्दबादी के रास्ते आप जरूर देखेंगे, आप क्या उमीद देखते हैं, देखेंगे पहले मैं एक और बात कहना चाहता हूँ, जब इन्होंने रिवोक किया, 370, इन्होंने ये impression दिया, लोगों को, rest of the country को, शायद पहली बार जमो कश्मीर, हंदुस्तान का हिस्सा बन गया, ये जैसे वो अलग था, पाकिस्तान वहा रहा था, ये उन्होंने एक impression दिया, 370 एक sentimental emotional attachment की, इसमें 49 टाइम्स शायद amendments होए थे, through presidential order, except जो था वहाँ पर ये property rights के बारे में था, जो 35 AI या इसमें भी, अब उसी की बाद, चुंकि पहले हटाया गया, अब ये government, चुंकि जमू में भी, अब लोगों को समझ में आया है कि शायद ये उनके लिए भी बहुत खतरनाक साबित होगा, तो उन्होंने अब ये सोच रहे हैं, एक order निकालेंगे, कि पंदरान साल तक वहाँ पर कोई भी जमीन खरी नहीं सकता है, private property, अगर institutions होंगे, या कोई बड़ी company चोड़ेगे, इसके लिए ये order नहीं है, अब problem य है कि एक तो उन्होंने किया है पहले, सबसे बड़ा इसकी जो सब जब बड़ी तबाही की, इसको डाउन ग्रेड किया, इसको दो union territories में विया, कोई भी कोहीं खुश नहीं है, करगिल वाले कहते हम नहीं जाएंगे, लदाक वाले कहते हमें ट्राइवल स्टाइटस दीजे, जमु वाले कहते हमें प्रेटक्श, अभी आगर आपको पता हगए हाई कोट ने वहां पर कुछ वेकंसी निकाले थे, वेकंसी में यह अलिंड़ा लेवल पर निकाले थे, विदिन टू डेज डेव टू डेव टू विड्रा इस नोटिफिकेशन, चुँके जमु में रिज पर चाहे बड़े जिए का लिया, आर्टिकल थ्री सेवंटी का लिया, किसी भी प्लिटिकल पार्टी से मशवरा नहीं करते हैं, या जो लो एमिन अट ली जैसे काकसा वहां पर कई सालों से काम कर रहे हैं, मशवरा एके लिए ही करे, कुछ इन्पूट लें, यह समझते हैं कि सारा को जो यह करते हैं, वोगी सारा कुछ ठीक है, अब फिर जब उसको रिस्टोर करनी की बात ही, आ च्छे महीने हुआ, कोई भी इसको नहीं करता है, बहिए चे महीने तक भी आप इसको वहां पर नार्मल सी नहीं ला सके. इतना होते हुए भी, हर दिन यह कहते है, नह के जो मसायल है इनको ध्यान नहीं देंगे उनको जो सेंटिमेंट से इसको एडरस नहीं करेगी यह अंड्रेस्ट रहेगा अभी तो यह नीचे ही दवा है कहीं न कहीं इसमें निकलेगा बदो शुक्रिया कपिलकात साथ शेख मंजुर एमसाब इस चर्चा में भाग लेने के लिए तो कश्मीर में चाहे जैसे गानून बने लेकिन अगर उसे आम आदमी को रहत नहीं मिलेगी और शान्ती बहाल नहीं होगी तो फिर कोई भी गानून अपना काम नहीं कर पाएगा मेरे साथ इस चर्चा में इतना ही इजाज़त दीजे नमस्कार झाल